बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम पकाएँगे आलू मटर एग। ये सालन बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत मज़े का बनता है। ये टमाटर, सब्ज़ मिर्च, ये मिर्चें, ये धनिया वगैरह, ये एग, मटर और आलू, ये सब हमने डाल के पकाना है। ये देश के ऊपर रख दिया, घी डाला गया ऑयल। माशाल्लाह जब ये पक जाएगा बहुत अच्छा बनेगा। ऑयल गर्म हो गया, प्याज डाले गए हैं। जब थोड़े से प्याज ब्राउन हो जाएंगे फिर अगला स्टेप लेंगे। हमारे साथ ही रहिएगा, जाना नहीं, वीडियो पूरी देखनी है। अगर एक भी स्टेप मिस हो जाए तो फिर वो सालन अच्छा नहीं बनता। ये कूटा हुआ अदरक और लहसुन डाला गया क्योंकि प्याज कुछ ब्राउन हो गए थे। आप देखते रहिए और हमारे साथ ही रहिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मसाला माशाल्लाह तैयार होने वाला है। ये लहसुन, अदरक और प्याज, टमाटर डाल दिए गए हैं। साथ में सब्ज़ मिर्च भी डाली गई है। आज सर्दी बहुत है, कुछ थोड़ी सी तबीयत भी ख़राब है, बोला नहीं जा रहा। अगर कोई बात की समझ ना आए तो सॉरी। अब इसमें नमक मिर्च वगैरह डालेंगे इसके बाद जब ये तैयार हो जाएगा। अल्लाह ताला आप सबको हिफ्ज़ मान में रखे। अल्लाह पाक अपनी रहमत करे, आपके खानों में भी बरकत डाले और हमारे खानों में भी बरकत डाले। अल्लाह आप सब का हामी व नासर हो, हम सब का निगहबान हो। अल्लाह पाक हर दुश्मन की बद नज़र से महफूज रखे, हासों के हसद से बचाए। आमीन सुम आमीन। ये नमक मिर्च डालने शुरू हो गए हैं। पीसा धनिया डाला गया, मिर्च भी डाली गई एक चम्मच, एक नमक डाला गया। अब सब्ज़ी डाल दी गई है, आलू और मटर। थोड़ा सा इसको भून के पानी डाल दिया जाएगा। अंडे बॉयल करके रख लिए हैं।
अब इसको पाँच मिनट से सात मिनट तक ऊपर रख देंगे इंशाल्लाह। ये तैयार हो जाएगा पाँच से सात मिनट में। अल्लाह पाक की रहमतें हैं, अल्लाह का करम है, मालिक का रिज़्क है। ये एग हैं, उबाल के रखे हुए हैं, ये भी इसमें डाल दिए जाएंगे साबुत ही। ये माशाल्लाह अब सालन तैयार हो गया है, आलू मटर एग। ये सभी की पसंद है। इस सर्दी में ऐसा ही मज़ेदार सालन अच्छा लगता है। काली मिर्च डाली गई, सब धनिया भी डाल दिया जाए। अल्लाह पाक आप सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, आपके कारोबार में बरकत डाले, आपके खानों में बरकत डाले, आपको हिफ्ज़ अमान में रखे। सालन पक के माशाल्लाह तैयार हो गया है। देखें कितना अच्छा बना है, लुक कितनी अच्छी आई है, बहुत ही मज़े का बना है, क्रिस्पी सालन बना है। ये एग तो बहुत ही मज़ा देंगे। खा के ज़रूर बताना रेसिपी आपको कैसी लगी। ये आसान और सादा देसी तरीके में है, ये पाकिस्तानी देसी रेसिपी है। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।